अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज की वीडियो में हम बनाएंगे Chicken Drum Sticks। ये बहुत आसानी से घर में तैयार हो जाते हैं और ये टेस्ट में बिल्कुल बेकरी के जैसे होते हैं। बाहर से बहुत क्रिस्पी और अंदर से बहुत जूसी बनते हैं। आप इसको ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत मज़ा देंगे। तो चलें ड्रम स्टिक्स की रेसिपी की तरफ चलते हैं। ड्रम स्टिक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आठ चिकन के लेग पीसेस लिए हैं। ये वज़न में एक किलो हैं। मैंने इनको साफ़ करके वॉश कर लिया है। अब मैं इनकी हड्डी और गोश्त को अलहदा-अलहदा कर लूँगी। ये इस तरीके से हम इसकी हड्डी और गोश्त को अलहदा कर लेंगे। इसी गोश्त को हम ड्रम स्टिक्स बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। तमाम बोन स्टिक्स से हम गोश्त को उतार लेंगे। यहाँ पे मैं आपको वीडियो शॉर्ट करके दिखा रही हूँ। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने तमाम बोन स्टिक्स और गोश्त को अलहदा कर लिया है। अब हम सबसे पहले बोन स्टिक्स को रेडी करेंगे। उसके लिए मैं आधा चम्मच काली मिर्च पिसी हुई वो उसके ऊपर डालूँगी, एक चम्मच सिरका और एक चम्मच सोया सॉस। ये तीनों चीज़ें डालकर मैं इनको मिक्स करूँगी और एक साइड पे रख दूँगी। अब जो गोश्त हमने बोन स्टिक्स से उतारा है उसको रफली चॉप कर लेंगे। इसको बहुत ज़्यादा नहीं पीसना, मोटा मोटा सा इसको हमने कूट लेना है। गोश्त के साथ ही सात आठ हरी मिर्चों को अच्छी तरह चॉप कर लेंगे। हाथ की मदद से चॉप करने में तकरीबन 10 मिनट लगते हैं। आप इसको चॉपर मशीन में भी कर सकते हैं, लेकिन चॉपर में ये ज़्यादा पिस जाता है, इसलिए हाथ की मदद से करेंगे, क्योंकि ड्रम स्टिक्स में गोश्त ज़्यादा पिसा हुआ इस्तेमाल नहीं किया जाता। यहाँ पे हमारे पास गोश्त बिल्कुल रेडी है। इसको मैंने एक बड़े बर्तन में डाल लिया है ताकि हमें मिक्स करने में आसानी हो। इसमें अब हम प्याज डाल रहे हैं। ये तीन मीडियम साइज़ के प्याज हैं। इनको मैंने चॉप करके इनका पानी निकाल लिया है। अब मैं इसमें हरा धनिया और पुदीना शामिल कर दूंगी। हरा धनिया और पुदीना आधी आधी गट्ठी इस्तेमाल करेंगे। अब हम इसमें दो टेबलस्पून लेमन जूस शामिल कर देंगे। पिसी हुई लाल मिर्च एक टेबलस्पून, क्रश मिर्च या दड़ा मिर्च आधा टेबलस्पून, गरम मसाला आधा टेबलस्पून, साबुत धनिया एक टेबलस्पून, इसको हाथों की मदद से अच्छी तरह पीस के फिर डालेंगे। मैदा पाँच टेबलस्पून। टेबलस्पून में आपकी आसानी के लिए बता रही हूँ, ताकि जब भी आप बनाएं तो आपको पता हो कि एक किलो चिकन में तकरीबन पाँच टेबलस्पून मैदा जाता है। अब जितना हम मैदा डाल रहे हैं उससे हाफ़ क्वांटिटी में कॉर्नफ्लोर जाएगा, यानी अढ़ाई टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर हम डालेंगे। अदरक और लहसुन का पेस्ट दो टेबलस्पून भर के हम इसमें डाल देंगे। एक अंडा शामिल करेंगे। हमने अभी तक इसमें नमक शामिल नहीं किया। अब हम इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से हाथ की मदद से मिक्स करेंगे। मिक्स करने का अमल बहुत इम्पॉर्टेंट है। जितने अच्छे तरीके से इसको मिक्स किया जाएगा उतने ही अच्छे ड्रम स्टिक तैयार होंगे। तमाम चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा एक टेबलस्पून, सोया सॉस एक टेबलस्पून और एक टेबलस्पून सिरका शामिल करके अब हम इनको अच्छी तरह से हाथों की मदद से मिक्स कर लेंगे। अब आखिर में हम इसमें एक टेबलस्पून नमक, आधा टेबलस्पून पिसी हुई काली मिर्च और आधा टेबलस्पून ओरिगेनो पाउडर शामिल करके इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे। हमारा बैटर तैयार है। अब हम मैरिनेट की हुई बोन स्टिक्स को लेंगे और Drum Sticks को तैयार करेंगे। बोन स्टिक्स लेंगे और इसके इस वाले पार्ट के ऊपर हम कीमा लगाएंगे। ये आप देख सकते हैं मैं किस तरह बोन स्टिक के ऊपर मसाले को लगा रही हूँ। इसको हम एक हाथ की मदद से बोन स्टिक को पकड़ेंगे और दूसरे हाथ की मदद से हम इसके ऊपर इसको लगाते जाएंगे। थोड़ा सा पानी लगाएंगे क्योंकि पानी की मदद से हमारे हाथ पे मसाला नहीं चिपकेगा। और इस तरह हम अपनी Drum Sticks को तैयार कर लेंगे। बैटर के किनारों को बोन स्टिक पे अच्छी तरह से चिपकाएंगे ताकि जब हम इनको फ्राई करें तो वो इसके साथ जुड़ा रहे। इसी तरह हम बाकी के तमाम बोन स्टिक्स और बैटर के साथ अपने Drum Sticks को तैयार कर लेंगे।
अब हम इनको 20 मिनट के लिए फ्रीज़र में रख देंगे। फ्रीज़र में रखने से ये बहुत अच्छे से क्रिस्पी से फ्राई होंगे। अगर आपके पास बैटर बच जाए तो आप इसको पॉप्सिकल स्टिक्स के ऊपर भी लगा सकते हैं। यहाँ पे अब हम फ्राई करने के लिए ऑयल को गरम करेंगे। गरम किए हुए तेल में Drum Sticks को शामिल कर देंगे। आंच को हम मीडियम रखेंगे। सात से आठ मिनट में Drum Sticks बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। जब हम इनको ऑयल में डालेंगे तब फ़ौरन इनको नहीं हिलाना। जब एक साइड से गोल्डन हो जाएंगे तब हम इनकी साइड को चेंज करेंगे। यहाँ पे हमारे क्रिस्पी से Drum Sticks तैयार हैं। अब हम इनको डिश आउट करेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सकें। ये बिल्कुल फ्री है। कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर कीजिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।